नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Motoroids Hindi पे। मेरा नाम है विपुल और इस video में हम रिव्यू करने वाले हैं Skoda Kushaq को। ये जो पर्टिकुलर मॉडल है ये स्कोडा की 1.5 TSI with manual transmission है। Skoda Kushaq में वैसे दो इंजन ऑप्शन आपको मिलते हैं, एक 1 लीटर TSI और एक 1.5 TSI जो कि ये गाड़ी है। और इस गाड़ी में भी आपको दो ट्रांसमिशन ऑप्शंस मिलते हैं, एक तो है 6 स्पीड मैनुअल और एक है 7 स्पीड DSG। सो ये जो गाड़ी है ये एक 6 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन वाली गाड़ी है और हम आपको बताने वाले हैं कि ये चलाने में कैसी है, दिखती कैसी है और इसका परफॉर्मेंस कैसा है। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने Motoroids को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी जाके सब्सक्राइब बटन दबा दीजिएगा और उसके साथ साथ ही बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि जब भी हम नया Hindi video लेके आए आपको उसकी जानकारी सबसे पहले लगे। तो शुरू करते हैं video. सबसे पहले design की बात करते हैं और अगर इस फ्रंट को अगर आप देखें तो ये काफ़ी अच्छा लुक है। ये पूरा नया design किया है India 2.0 के तहत स्कोडा का जो नया इनिशिएटिव है। और आपको ये नया ग्रिल यहाँ पे दिखाई देगा जिसमें आ, अच्छा खासा क्रोम यूज़ किया हुआ है। बीच में आपको स्कोडा का लोगो मिलेगा। ये जो बोनेट है सिग्नेचर स्कोडा बोनेट आपको मिलेगा जिसमें ये क्लीन क्रीज लाइंस दिखाई दे रही है जो कि काफ़ी अच्छा SUV लुक देती है गाड़ी को। अभी इसका बोनेट जो है वो ज़्यादा ऊपर नहीं है जैसे क्रेटा में या सेल्टॉस में आप देखते हैं, ये थोड़ा सा मेलोड डाउन है, बट फिर भी इसका स्टांस जो है वो काफ़ी अपराइट है। ये काफ़ी ऊंची दिखती है, भल हालांकि ये सबसे ऊंची गाड़ी नहीं है। क्रेटा और सेल्टॉस इससे काफ़ी ऊंची है। ये जो गाड़ी है इसके इसकी जो हाइट है वो Volkswagen Taigun जितनी ही है। अगर डायमेंशंस की बात की जाए तो Skoda Kushaq का जो लेंथ है वो है 4225 मिलीमीटर, विड्थ है 1760 मिलीमीटर, हाइट है 1612 मिलीमीटर और इसका जो व्हील बेस है वो है 2691 मिलीमीटर, जो कि इस सेगमेंट में सबसे बड़ा व्हील बेस है जो ये गाड़ी शेयर करती है Volkswagen Taigun के साथ भी। अगर हेडलैम्प्स की बात करें तो आपको यहाँ पे स्प्लिट हेडलैम्प क्लस्टर मिलता है, यहाँ पे आपको मिलेंगे कॉर्नरिंग लाइट्स और यहाँ पे एक प्रोजेक्टर LED मिलेगा। ये जो आप एल शेप देख रहे हैं ये डे टाइम रनिंग लाइट्स है। नीचे की तरफ आ, आपको क्रोम फिनिशिंग मिलेगा और ये एक थ्री टोन ट्रीटमेंट है जिसमें आपको बॉडी कलर, ये ब्लैक फिनिश और ये सिल्वर फिनिश दिख जाएगा। यहाँ पे आपको एक हनीकॉम्ब फिनिश मिलता है ग्रिल में, ये एयर इनटेक के लिए यहाँ है और यहाँ पे भी एयर इनटेक के लिए आ, ये जो नया ग्रिल है वो आप देख सकते हैं। अगर साइड प्रोफाइल की बात करें तो ये जो टॉप ऑफ द लाइन 1.5 वेरिएंट है इसमें आपको 17 इंच के अलॉयज मिलते हैं। टायर साइज है 205 बाई पचपन और ये गुडियर के अश्योरेंस टायर्स यहाँ लगाए हैं। यहाँ पे आपको मिलेगा स्कोडा का लोगो और यहाँ पे जो क्रीज लाइन आप देख रहे हैं, ये पूरा पीछे तक जाता है। सिमिलर ट्रीटमेंट आपको मिलेगी फोक्सवैगन की टाइगुन में भी। आपको यहाँ मिलेंगे बॉडी कलर्ड ओ आर वी एम्स और इसमें आपको इंटीग्रेटेड टर्न इंडिकेटर्स भी मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको मिलता है एक क्रोम ट्रीटमेंट डोर हैंडल्स के ऊपर और ये जो है यहाँ पे आप देख रहे हैं ये रिक्वेस्ट सेंसर है जो कि दोनों आगे के दरवाज़ों में लगा हुआ है। अगर बी पिलर की बात की जाए तो यहाँ पे आपको ब्लैक फिनिशिंग मिलेगी, बट सी पिलर से लेके ये जो निचला भाग है ये पूरा क्रोम में फिनिश किया गया है। सैटिन सिल्वर रूफ रेल्स भी आपको मिल जाएंगे जो कि इसको एक अच्छा SUV लुक देता है। अगर पीछे की तरफ हम आते हैं तो आपको यहाँ पे एक inverted L shape LED tail lamp मिलता है, जिसमें आप ये अगर देखेंगे तो ये एक, एक शार्ड फिनिशिंग दिया गया है जो इसको एक प्रीमियम लुक देता है। ये निचला भाग जो है ये टर्न इंडिकेटर्स है। यहाँ पे पीछे कोई फॉग लैंप नहीं लगे हुए, आपको यहाँ पे रिफ्लेक्टर मिलेंगे और आगे की तरह इस बम्पर पे भी आपको थ्री टोन ट्रीटमेंट मिलेगा जिसमें है बॉडी कलर्ड, ब्लैक क्लैडिंग और ये सिल्वर फिनिश। यहाँ पे एक खूबसूरत क्रोम स्ट्रिप है जो काफ़ी अच्छी लगती है और स्कोडा का बैजिंग जो अब आजकल की नई स्कोडा गाड़ियों में आ रहा है, ये जो स्कोडा लिखा है इसको अच्छी खासा स्प्रेड आउट किया गया है। और यहाँ पे आपको मिलेगा Kushaq का ब्रांडिंग। अगर आप नहीं जानते, Kushaq जो है ये एक संस्कृत वर्ड है जिसका मीनिंग है एम्परर या शहंशाह। पीछे का ग्लास एरिया भी आपको इस यहाँ पे डिफॉगर मिल जाएगा और रेयर वाइपर और वॉशर भी मिलता है। एक हाई स्टॉप टेल लैंप और ये जो रूफ लाइन है वो एक्सटेंड होती है एक स्पॉइलर की तरह जो कि एक काफ़ी अच्छा लुक देती है। ऊपर आपको शार्क फिन एंटीना मिलेगा जो कि पियानो ब्लैक में फिनिश किया गया है और इसका जो एग्जॉस्ट टिप है वो आपको दिखाई नहीं देगा क्योंकि ये नीचे की तरफ आ, लगा हुआ है। और जबकि हम पीछे की बात करें तो देखते हैं इसका बूट कैसा है। सो, आपको जो बूट मिलता है इसमें काफ़ी सारी स्पेस है। आपको गाड़ी के साथ एक टूल किट मिलता है जो कि इस अच्छे सी बैग में पैक किया गया है जो पूरा चिपका हुआ है। और इसके अलावा आपको एक स्पेयर व्हील मिलता है जो कि अलॉय नहीं है, ये एक स्टील व्हील है, बट ये 16 इंचेस का है, जबकि इस गाड़ी पे आपको 17 इंच के व्हील्स मिलते हैं। सो एक फुल साइज स्पेयर व्हील नहीं है, बट ये आपको लंबी रास्ते तक ले जा सकता है कोई बिना कोई दिक्कत के। बूट जो है इसमें आपको यहाँ पे इल्यूमिनेशन मिल जाएगा, उसके अलावा एक, एक दो तीन हुक्स मिल जाएंगे जिसमें आप आपका सामान लटका सकते हैं। इसका boot space जो है 385 लीटर्स है। आपको सीट्स के लिए एक 60-40 स्प्लिट मिलता है जो कि आपको और भी ज़्यादा स्पेस दे देगा अगर आपको बहुत ज़्यादा सामान यहाँ से वहाँ ले जाना है। अब देखते हैं Skoda Kushaq अंदर से कैसी है। अभी अंदर जाने के लिए आपको की की ज़रूरत पड़ेगी। या सो की जो है ये आपको ऐसी वाली मिलती है, ये एक फ्लिप की है, जबकि इसमें कीलेस एंट्री एंड गो मिलता है, तो इस की की तो आपको ख़ास ज़रूरत है नहीं, बट आपको की पे मिलता है लॉक, अनलॉक और बूट रिलीज़ बटन। सो आपको क्या करना है, जेब में रखनी है चाबी, यहाँ पे आप रिक्वेस्ट से दबा के दरवाज़ा खोल के अंदर जा सकते हैं। अब अगर फ्रंट डोर की बात करें तो इसका सबसे पहले जो फील है वो ये काफ़ी अच्छे से बिल्ट गाड़ी है, आपको अच्छा हैवी फील लगेगा। इसमें जो मटेरियल्स यूज़ किए गए हैं ना, अभी ये जो प्लास्टिक है यहाँ पे हार्ड प्लास्टिक है, बट इसमें जो टेक्सचरिंग की गई है इसके वजह से ये चीप नहीं लगता है, ऐसा लगता है कि ये थोड़ा प्रीमियम प्लास्टिक है। यहाँ पे आपको ये अच्छा कार्बन फाइबर टाइप फिनिशिंग मिलता है, इसमें भी टेक्सचर दिया गया है और ये सिल्वर डोर हैंडल्स भी काफ़ी अच्छे लगते हैं। यहाँ पे आपको ग्लॉसी फिनिश मिलती है जो अगेन प्रीमियम फैक्टर को और भी ज़्यादा बढ़ा देती है। ये डोर हैंडल और यहाँ का प्लास्टिक्स डिसेंट क्वालिटी का है, चीप नहीं लगता है। यहाँ पे आपको थोड़ा सॉफ्ट मटेरियल्स मिलेगा जो कि आपके आर्म को आर्म काफ़ी आराम देगा। बटन्स है यहाँ पे O R V M adjust करने के लिए। यहाँ पे आपको चारों विंडोज़ का पावर, चारों पावर विंडोज़ का कंट्रोल मिलता है। जो ड्राइवर साइड सीट है इसका one touch up and down आपको मिलेगा। ये चाइल्ड लॉक का बटन है और वन लीटर बॉटल के लिए काफ़ी स्पेस मिलती है और इससे आप थोड़ा और सामान भी यहाँ पे रख सकते हैं। यहाँ पे एक और अच्छी चीज़ दी गई है, ये जो इलास्टिक वाला लूप देख रहे हैं कि अगर आपने कोई सामान यहाँ पे रखा है और आप चाहते हो कि वो हिले ना, तो आप इसको उसमें अटका सकते हैं। हाँ, यहाँ पे आपको चारों डोर्स में स्पीकर मिल जाएंगे जो कि स्कोडा ऑडियो है। स्कोडा की हायर वेरिएंट्स में कैंटन के स्पीकर्स मिलते हैं, बट इस गाड़ी में आपको स्कोडा का साउंड सिस्टम मिलेगा। चारों दरवाज़ों में एक एक स्पीकर लगा हुआ है और आपको दो ट्वीटर्स फ्रंट में मिलेंगे। अगर steering wheel की बात की जाए तो ये काफ़ी प्रीमियम लगने वाला steering wheel है। इसमें लेदर फिनिशिंग किया गया है और आपको काफ़ी अच्छा फील देगा ये। टू स्पोक steering wheel है जो अभी सभी स्कोडा गाड़ियों में ऐसा ही steering wheel आता है। और यहाँ पे आपको स्कोडा लोगो मिलेगा, ये है हॉर्न और यहाँ पे है ये जॉग डायल कंट्रोल्स जो काफ़ी प्रीमियम है, अच्छे खासे क्लिक्स है यहाँ पे जो आपको अच्छा प्रीमियम फीलिंग देंगे। उसके अलावा ड्राइविंग पोजीशन जो आपको लेना है उसके लिए आपको यहाँ पे एडजस्टमेंट है, सीट हाइट एडजस्टेबल है और रिक्लाइन और आगे पीछे आप इसको कर सकते हैं एक आरामदायक कंफर्टेबल ड्राइविंग पोजीशन पाने के लिए। उसके अलावा ये जो सीट है ये काफ़ी काफ़ी कंफर्टेबल है और इसकी जो बोल्स्टरिंग है काफ़ी अच्छी है, कुशनिंग भी ज़्यादा सॉफ्ट नहीं है, आपको अच्छा खासा अंडर थाई सपोर्ट भी मिल जाता है जो कि बहुत अच्छा है। और एक ख़ास बात, फ्रंट के दोनों सीट्स जो है वो वेंटिलेटेड है, तो अगर आप कोई आ, आपके शहर में ज़्यादा गर्मी है तो आप इसका इस्तेमाल ज़रूर कर सकते हैं। इंस्ट्रूमेंट कंसोल की बात करें तो ये part analogue part digital instrument console है, इसको मैं ऑन कर देता हूँ। और ये सिमिलर इंस्ट्रूमेंट कंसोल आप देखेंगे Volkswagen के टाइगून में। इनफैक्ट यहाँ पे जो कंट्रोल्स है ये काफ़ी शेयर किए जाते हैं Volkswagen के टाइगून के और Skoda Kushaq के साथ। MID screen में आपको काफ़ी सारे व्यूज़ मिलते हैं जहाँ पे आप देख सकते हैं टेम्परेचर है, क्रूज़ कंट्रोल का स्पीड है, ट्रिप मीटर है और यहाँ पे एक स्पीडोमीटर और क्लॉक दिया गया है। आप इसको चेंज कर सकते हैं, यहाँ पे आप स्पीड वार्निंग सेट कर सकते हैं, यहाँ पे आपको ऑयल टेम्परेचर भी डिजिटल रीड आउट मिल जाएगा। फ्यूल इकोनॉमी जो रियल टाइम होती है वो दिखाई देगी और ये ओवरऑल फ्यूल इकोनॉमी जो आप देख रहे हैं 11.2 K M P L. Fuel range, कितना टाइम आपने ट्रैवल किया है उसकी जानकारी, कितना डिस्टेंस आपने ट्रैवल किया है, आपकी एवरेज स्पीड, ये सब जानकारी आप देख सकते हैं। इसके अलावा आपको ऑडियो कंट्रोल्स यहाँ पे मिल जाएंगे, कौन सा ट्रैक बज रहा है वो आप देख सकते हो और व्हीकल स्टेटस भी यहाँ पे अपडेट की जा सकती है। अब इस कार में क्रूज़ कंट्रोल भी दिया गया है, तो जिसके कंट्रोल्स यहाँ पे है। आ, ये जो आपका इंडिकेटर वाला स्विच है, सो इसको चलाने के लिए आपको ये बटन पहले स्विच करना पड़ता है क्रूज़ कंट्रोल ऑन करने के लिए, और इस टॉगल से आप स्पीड को सेट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको मिलता है एक 10 इंचेस का इंफोटेनमेंट स्क्रीन। ये Volkswagen Taigun के साथ शेयर किया गया है इन, और ये जो कंट्रोल पैनल आप देख रहे हैं ये आपको टाइगून में भी देखने मिलेगा। यहाँ पे पूरा टच सेंसिटिव कंट्रोल्स है टेम्परेचर सेट करने के लिए, फ़ैन स्पीड टेस्ट सेट करने के लिए।
हालांकि ये इतना कन्वीनियंट नहीं है, जब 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 आप गाड़ी चला रहे हो तब इसको कंट्रोल करना थोड़ा मुश्किल हो सकता है। बट अगर आपको ये स्लाइडिंग नहीं करना है तो आप प्लस और माइनस बटन को टच करके टेम्परेचर और फ़ैन स्पीड सेट कर सकते हैं। इसके अलावा ये जो कंट्रोल्स आप देख रहे हैं ये वेंटिलेटेड सीट्स के लिए है, ये आपका सेंट्रल लॉकिंग का बटन है और ये ऑटोमेटिक स्टार्ट स्टॉप ऑन या ऑफ करने के लिए है। ट्रैक्शन कंट्रोल का बटन आपको यहाँ मिलेगा, सो यहाँ से आप ट्रैक्शन कंट्रोल को ऑन या ऑफ कर सकते हैं। इस सिस्टम में आपको wireless Android Auto और Apple CarPlay मिलेगा, सो आपको केबल्स कनेक्ट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। चार्जिंग की अगर बात की जाए तो आपको यहाँ पे दो USB type C ports मिलते हैं। यहाँ पे आप, आपको मिलता है एक 12 वोल्ट का स्लॉट जिसमें आप एक चार्जर अटैच कर सकते हो। उसके अलावा इसमें वायरलेस चार्जिंग भी दी गई है, सो आपका फ़ोन अगर वायरलेस चार्जिंग सपोर्ट करता है उसको आप यहाँ पे स्लॉट इन करके चार्ज कर सकते हैं। यह है इसका गियर लीवर जो काफ़ी अच्छा है, हाथ में काफ़ी प्रीमियम लगता है। इसका रिवर्स गियर आपको डालने के लिए पहले लीवर को नीचे दबा के फिर आप इसको रिवर्स में स्लॉट कर सकते हैं। और अब जब हम रिवर्स गियर की बात कर रहे हैं तो ये है इसका रिवर्स कैमरा की क्वालिटी, जो आप अगर देखें तो एकदम अच्छी नहीं है, ये और भी बेहतर हो सकती है। अगर आप Hyundai Creta में देखें या फिर किया सेल्टॉस में देखें, इससे भी बेटर क्वालिटी का कैमरा आपको देखने मिल जाएगा। और आपको डायनामिक गाइडलाइंस भी नहीं आ, मिलते हैं, जो कि एक मिस है। डैशबोर्ड की अगर बात की जाए तो यहाँ पे आपको सेम मटेरियल मिलेगा जो आपके डोर पैनल पे मिलता है। ये भले ही हार्ड प्लास्टिक है बट जो कि इसका टेक्सचर है इसके वजह से ये थोड़ा प्रीमियम लगता है। यहाँ पे आपको थोड़ी सी स्टोरेज स्पेस मिल जाएगी। अगेन यहाँ पे आपको मिलेगा smooth finish with a chrome strip. ये क्रोम स्ट्रिप बहुत अच्छा लुक देती है। फिर यहाँ पे ग्लॉसी फिनिश है, स्कोडा का आपको यहाँ पे ब्रांडिंग मिलेगा और ये भी एक कार्बन फाइबर टेक्सचर यहाँ पे जो है वो काफ़ी अच्छा दिखता है। डुअल टोन फिनिश है, आपको ग्रे और ब्लैक का मिलता है जो कि काफ़ी स्पोर्टी लगता है और इस कार को मतलब जिस तरह का कैरेक्टर है इस गाड़ी का उसको काफ़ी सूट करता है। यहाँ पे आपको मिलता है ग्लव बॉक्स जो कि एक कूल ग्लव बॉक्स है। ज़्यादा स्पेस नहीं है बट आप दो या तीन छोटी बॉटल्स यहाँ पे रख सकते हैं और उनको ठंडा भी कर सकते हैं। रेयर व्यू मिरर जो है ये ऑटो डिमिंग है जो कि काफ़ी अच्छी बात है। यहाँ पे आपको लाइट्स मिल जाएंगे, बटन से ऑपरेट होते हैं और ये कंट्रोल है सनरूफ के लिए। सो यहाँ पे आपको पैनोरामिक सनरूफ नहीं मिलता है, एक छोटा सा सनरूफ मिलता है जिसका सनशेड जो है वो आपको मैन्युअली यूज़ करना पड़ेगा और अगर आपको सनरूफ खोलना है तो इस बटन से आप सनरूफ को खोल सकते हैं।
उनको ठंड। सनशेड जो है आपको ये इसमें कोई इल्यूमिनेशन नहीं है, बट आपको यहाँ पे एक वैनिटी मिरर ज़रूर दिया जाता है। ड्राइवर साइड पे आपको कोई वैनिटी मिरर नहीं मिलती है। यहाँ पे आपको एक टोल टिकट होल्डर मिलता है। टोल टिकट होल्डर आपको यहाँ पे भी मिल जाएगा। एक क्लिप लगी हुई है यहाँ पे जिस पे हमने अभी फास्टैग लगाया हुआ है। और सेंट्रल आर्मरेस्ट आपको यहाँ पे आ, मिलता है जो कि एडजस्टेबल है। आ, इसके नीचे भी आपको थोड़ी बहुत स्टोरेज स्पेस मिल जाती है। आप आपका फ़ोन या वॉलेट यहाँ पे स्टोर कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे आपको और भी स्पेस मिलेगी कप होल्डर्स जो कि बड़े नहीं हैं, इनमें छोटे कप होल्ड कप्स ही आप आ, रख सकते हो। यहाँ पे आप आपका फ़ोन स्लॉट कर सकते हो ऐसे, और यहाँ पे आप आपकी की स्टोर कर सकते हो। अगर सेफ्टी की बात की जाए तो भले ही ये गाड़ी अभी तक एन कैप टेस्टेड नहीं है, सो इसमें कोई एन कैप रेटिंग नहीं दिया गया है, बट आपको छः एयरबैग इसमें मिल जाते हैं, आइसोफिक्स चाइल्ड सीट एंकर्स मिल जाते हैं, आपको A B S, E B D, E S P, hill hold control और ट्रैक्शन कंट्रोल सिस्टम भी मिल जाता है। आपको इसमें इलेक्ट्रॉनिक डिफरेंशियल लॉक भी मिलता है और जो कि सेफ्टी के हिसाब से काफ़ी अच्छा फीचर है। इस कार को आप माई स्कोडा ऐप से भी कनेक्ट कर सकते हैं, जिसमें आपको find my car, vehicle status information, आप गाड़ी को जियो फेंसिंग कर सकते हैं और अगर क्रैश हो जाती है तो आपको इमरजेंसी कॉल फीचर भी मिल जाता है। प्रैक्टिकलिटी में ये जो cabin space है वो काफ़ी अच्छा है और यहाँ पे आपको कोई शिकायत की गुंजाइश नहीं है। अब देखते हैं कि पीछे की सीट कैसी है Skoda Kushaq की। अगर रेयर सीट का इनग्रेस आप देखें तो ये दरवाज़ा काफ़ी वाइड ओपन होता है, सो आपको अंदर आने में और उतरने में काफ़ी आसानी होगी। और आ, मेरी हाइट जो है वो है फाइव फीट नाइन इंचेस और ये सीट मेरी हाइट के हिसाब से सेट है। और अगर आप देखें तो मेरे को यहाँ पे नी रूम काफ़ी ज़्यादा है। इसका व्हील बेस इस सेगमेंट में सबसे ज़्यादा है। सो Volkswagen टाइगून और Skoda Kushaq का व्हील बेस सेम है, जिसके वजह से अंदर आपको काफ़ी ज़्यादा स्पेस मिलती है। और ये आप यहाँ भी देख सकते हैं कि नी रूम कितनी ज़्यादा है। यहाँ पे मेरे को पैर अंदर सरकाने के लिए भी और जगह है, सो मैं आराम से बैठ सकता हूँ। सीट का रिक्लाइन एंगल और भी थोड़ा अगर आ, पीछे हो सकता था तो और बेटर होता, बट इसमें भी कोई कंप्लेन करने जैसी बात है नहीं। हाइट अगर आप देखो तो हेडरूम भी आपको काफ़ी मिल जाती है। और यहाँ पे दरवाज़े पे आपको यहाँ पे सॉफ्ट कुशन मिलता है आर्म रेस्ट के लिए, तो आप आराम से एकदम बैठ सकते हैं। हेड रेस्ट भी एडजस्टेबल है और हेड रेस्ट जो है आपको तीनों पैसेंजर्स के लिए मिलेंगे। हालांकि ये हम रेकमेंड नहीं करेंगे कि आप तीन एडल्ट्स के साथ ट्रैवल करें लॉन्ग डिस्टेंसेस पे स्पेशली। ये दो एडल्ट्स और एक बच्चे के लिए अच्छी सीट है। इसका जो ट्रांसमिशन टनल है वो भी ज़्यादा बड़ा नहीं है। बच्चे के साथ अगर आप ट्रैवल कर रहे हैं तो ये काफ़ी कंफर्टेबल होगा।
यहाँ पे आपको मिलता है ये आर्मरेस्ट जो कि दो लोगों के लिए काफ़ी कंफर्टेबल है। आपको दो कप होल्डर मिल जाते हैं, बट अगेन अगर आप देखोगे तो ये छोटे कैंस या छोटे कप्स को ही होल्ड कर पाएगा, बड़े कॉफ़ी कप्स जो होते हैं वो इसमें स्टोर नहीं कर पाएंगे। और आपको यहाँ पे आइसोफिक्स स्टाइल सीट माउंट्स भी मिल मिल जाते हैं, जो कि सेफ्टी के हिसाब से काफ़ी अच्छा है। और ये आपको लेफ़्ट पे ही नहीं राइट सीट पे भी दिया गया है। उसके अलावा दोनों फ्रंट सीट्स में आपके पास मैगजीन होल्डर्स है और फ़ोन होल्डर्स है। सो अगर आपको फ़ोन यहाँ पे रखना है तो यहाँ पे आप आराम से स्लॉट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको सेंटर कंसोल में एसी वेंट्स दिए गए हैं और दो यूएसबी टाइप सी पोर्ट्स भी दिए गए हैं। और पीछे रीडिंग लैम्प्स जिनको आप इस बटन से यूज़ कर सकते हैं। अभी एक चीज़ जो हमने नोटिस करी है, ये जो रूफ पैनल है इसकी बिल्ड इतनी सॉलिड नहीं है। अगर आप देखो कि हल्के से धक्के से भी ये ऊपर नीचे हो जा रहा है। अगर स्कोडा ने इसकी फिट थोड़ी और ज़्यादा अच्छी की होती तो ये ज़रा प्रीमियम लगता। इस ये जो ऐसे हिल रहा है इसकी वजह से ये थोड़ा चीप फीलिंग ज़रूर देता है। पीछे के डोर्स की अगर बात की जाए तो यहाँ पे आपको हार्ड प्लास्टिक्स देखने को मिलेंगे। यहाँ पे टेक्सचर्ड प्लास्टिक नहीं है जो कि फ्रंट डोर में आपको मिलता है। आ, ये भी हार्ड प्लास्टिक का हैंडल है। यहाँ पे आपको सॉफ्ट टच मटेरियल ज़रूर मिलता है जो कि आर्मरेस्ट के लिए आरामदायक होगा। क्रोम फिनिश डोर हैंडल और यहाँ पे आपको ये जो कार्बन फाइबर फिनिश है वो मिलती है। ये जो मटेरियल यूज़ किया गया है ये थोड़ा प्रीमियम है बाकी के डोर से। वन लीटर बॉटल स्टोर करने के लिए आपको स्पेस है, उसके अलावा और भी स्पेस है, आप थोड़ी बहुत चीज़ें आप यहाँ पे रख सकते हैं। और जैसे चारों दरवाज़ों में स्पीकर है, इन पीछे के दो दरवाज़ों में भी आपको स्पीकर यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। डोर हैंडल जो है आपको चारों दरवाज़ों में मिलते हैं। इनफैक्ट ड्राइवर साइड के लिए भी आपको ये हैंडल दिया गया है जो कि काफ़ी अच्छी बात है। तो ये था Skoda Kushaq का Rear सीट। अब देख चला के देखते हैं गाड़ी कि ये गाड़ी कैसी है। हमें गाड़ी अराउंड 500 किलोमीटर चला चुके हैं, तो मैं आपको अभी बताना चाहूँगा कि ये गाड़ी परफॉर्म कैसे करती है। तो चलिए मिलते हैं रास्ते पे। तो अब हम चला रहे हैं Skoda Kushaq जो 1.5 TSI engine के साथ आती है और ये है six speed manual gear box. अभी ये जो 1.5 TSI litre engine है, पेट्रोल इंजन है, टर्बो चार्ज्ड है। सो इसकी जो पावर आउटपुट है वो है 148 PS और इसका torque है 250 newton metres of peak torque. और अगर आप आ, गियर रेशोज़ की बात करें तो पहली गियर में ये अप टू 80 किलोमीटर्स पर आवर पे चली जाती है। दूसरी गियर में आप इसको अबाउट 128 किलोमीटर्स तक पुल कर सकते हो और तीसरी गियर में ये 155 किलोमीटर्स पर आवर तक चली जाती है। इसके अलावा इसका टॉप स्पीड जो है ये है 195 के एम पी एच जो कि स्कोडा ने क्लेम किया है। इसे हम टेस्ट नहीं कर पाए क्योंकि हमारे शहरों में या एक्सप्रेस हाईवे पे भी हम इतनी तेज़ नहीं चला सकते हैं, वो स्पीड लिमिट वायलेशन हो जाएगा, इसलिए हम इसको वेरीफाई नहीं कर पाएंगे। बट अगर इस इंजन की बात करें तो मैं आपको ये बता दूं कि अगर आप एक एंथुजियास्ट ड्राइवर हो, अगर आपको कार चलाना बहुत पसंद है, आपको कार को कॉर्नर्स में लेके जाना बहुत पसंद है, तो आप बेझिझक ये गाड़ी खरीद सकते हो। अगर आप एक कॉम्पैक्ट एसयूवी देख रहे हैं और मार्केट में अगर आप देख रहे हो Hyundai Creta या फिर Kia Seltos, Volkswagen Taigun या Skoda Kushaq, तो मैं आपको बोलूँगा कि आप Skoda Kushaq ज़रूर टेस्ट ड्राइव करिए क्योंकि आपको ये गाड़ी बहुत पसंद आएगी। इसका इंजन इतना रिस्पॉन्सिव है और अबाउट हज़ार आर पी एम पे आपको अच्छा खासा मूव ऑन मिलता है। दो ढाई हज़ार के आसपास आपको पावर बिल्ड होना शुरू करता है और साढ़े तीन हज़ार आर पी एम के ऊपर आपको जो पावर का सर्ज मिलेगा, इतना अच्छा पावर का सर्ज मिलेगा कि आपके चेहरे पे एक मुस्कान आ जाएगी। और ये गाड़ी पुल करती है अप टू 6000 आरपीएम जो कि इसका रेड लाइन है। और इतनी अब आप थर्ड या फोर्थ गियर में इसको अप टू 6000 आरपीएम पुल कर सकते हैं। जो एक्सेलरेशन आपको मिलता है वो बहुत बहुत अच्छा है और आपको गाड़ी चलाने में बहुत मज़ा आएगा। इसका सस्पेंशन हैंडलिंग भी बहुत ही अच्छे से ट्यून किया गया है और अगर आप मेरी माने तो ये one of the best cars है इस सेगमेंट में in terms of suspension and ride handling. ये सस्पेंशन हालांकि थोड़ा स्टिफ ज़रूर है, बट इसको कॉर्नर्स में चलाने में जो मज़ा आता है आपको उसको, मतलब जो जो सस्पेंशन का स्टिफनेस है आप उसको ज़रूर अप्रिशिएट करोगे। Um, इसके अलावा हैंडलिंग की uh, बात की जाए तो uh, गाड़ी बहुत ही अच्छे से हैंडल होती है। इसका जो steering wheel है up to 80 kilometres per hour पे काफ़ी लाइट है, मनूवर करने में बहुत इजी है। और जैसे ही आपकी स्पीड 80 किलोमीटर के ऊपर बढ़ जाती है आप फील करोगे कि ये steering wheel हैवी होता जा रहा है और आपको जो रोड से फीडबैक मिलेगा वो बहुत ही अच्छा है।
अगर गियर बॉक्स की बात की जाए तो ये जो six speed manual gear box है, इसके शिफ्ट की जो थ्रोज़ है ये काफ़ी छोटे हैं। ये ज़्यादा क्लंकी तो नहीं है, मतलब इतना हार्ड, इसकी जो शिफ्ट है ज़्यादा हार्ड नहीं है, बट ये और भी स्मूथ हो सकता था। अगर आप Hyundai Creta चलाते हैं तो उसके जो मैनुअल गियर बॉक्स के शिफ्ट्स है वो बहुत ही ज़्यादा प्रिसाइज और बहुत ही ज़्यादा शॉर्ट थ्रोज है उसमें, और वो गियर बॉक्स काफ़ी स्मूथ भी है। तो अगर गियर बॉक्स कंपेयर किया जाए मैनुअल ट्रांसमिशंस में तो ये जो गियर शिफ्ट्स है इसके, इसका एक्सपीरियंस और बेहतर किया जा सकता था। इस कार की फ्यूल एफिशिएंसी की बात की जाए तो इसमें अगर आप देखें तो 1500 सीसी का टर्बो चार्ज इंजन है, तो जायज़ है कि इसका फ्यूल एफिशिएंसी बहुत ज़्यादा तो नहीं होगा, बट इसका फ्यूल एफिशिएंसी इस श्रेणी में काफ़ी अच्छा है। अगर आप जब भी मैं एम I D cluster आपको दिखा रहा था, आप देखे थे इसका एवरेज फ्यूल एफिशिएंसी 11.2 था, जो कि इसका कंबाइंड एवरेज है जब से ये गाड़ी चल रही है तब तक। और मेरे हिसाब से ये गाड़ी काफ़ी सारे रोड टेस्टर्स के ने ही चलाई होगी। हम गाड़ी को काफ़ी स्ट्रेन्यूअस तरीके से टेस्ट करते हैं, इसकी वजह से आपको फ्यूल एफिशिएंसी 11.2 दिखा रहा होगा, बट हमारी टेस्टिंग में जो हमने इसका रोड टेस्ट किया है, इस इसके हिसाब से सिटी में हमको तेरह से चौदह किलोमीटर पर लीटर मिल रहा था एवरेज, और हाईवे में इसकी फ्यूल एफिशिएंसी 18 किलोमीटर पर लीटर है, जो कि बहुत ही अच्छी है इस श्रेणी के कार के लिए। Skoda Kushaq में आपको चार कलर ऑप्शंस मिलते हैं। ये जो कार आपने देखी, इसका ये कलर का नाम है टोर्नेडो रेड। इसके अलावा आपको मिलेगा हनी ऑरेंज, ब्रिलियंट सिल्वर और कार्बन स्टील। सो ये जो 1.5 लीटर का TSI engine है स्कोडा का, ये काफ़ी ही अच्छा इंजन है और अगर आप एक ड्राइवर्स कार चाहते हैं तो ज़रूर आप इस कार को चूज़ कर सकते हैं। और ये जो 1.5 लीटर मैनुअल ट्रांसमिशन कार है, ये स्कोडा के स्टाइल वेरिएंट में बैठती है और इसकी प्राइस है 16.5 लैक्स ex-showroom. इसके कंपटीशन में आप Volkswagen की टाइगून जो है वो 1.5 GT with six speed manual transmission उसके लिए भी जा सकते हैं। और अगर आपको डीजल गाड़ी चाहिए तो फिर आप Hyundai Creta या Kia Seltos भी देख सकते हैं। इसके अलावा एक नई गाड़ी और आई है, MG की एस्टर जो है वो भी काफ़ी अच्छी गाड़ी है, उसमें भी आपको एक 1.5 लीटर इंजन मिल जाता है और उसमें जो features है वो थोड़े हटके है। वो गाड़ी जब आएगी तभी हम उसको डिटेल में रिव्यू ज़रूर करेंगे। सो बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा Motoroids को, ताकि जब भी हम वो video डालें तभी आपको पता चल जाए। आ, ये video यही ख़त्म करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका video एंड तक देखने के लिए। मेरा नाम है विपुल, आपसे मिलूंगा अगले video में। तब तक के लिए रेव हार्ड, रेव फ्री और ड्राइव सेफ।